युट्यूबर Mahesh Pandey को लेकर 15-20 दिन के बाद मेन स्ट्रीम मीडिया में खबर काफी तेजी से वायरल हो रही है और बताया जा रहा है कि बुधवार को गुरुग्राम के उद्योग विहार पुलिस थाने में आईपीसी की धारा 376, 506 और 34 के तहत Mahesh Pandey के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। सबसे पहले तो हम आपको Mahesh Pandey के ऊपर लगी धारा के बारे में विस्तार से समझाते हैं कि Mahesh Pandey के ऊपर कौन-कौन सी धारा लगाई गई है। तो युट्यूबर Mahesh Pandey पर धारा 376 के तहत मामला दर्ज किया गया है और हम आपको बता दें कि आईपीसी की धारा 376 के तहत किसी भी व्यक्ति के खिलाफ बलात्कार का मुकदमा दर्ज होता है और जिसके खिलाफ रेप का आरोप लगाया जाता है और अगर यह आरोप सही साबित हो जाता है तो अपराधी को कम से कम 7 साल की सजा मिलती है। यानी Mahesh Pandey पर बलात्कार का आरोप लगाया गया है। इसके अलावा Mahesh Pandey के खिलाफ धारा 506 के तहत भी मुकदमा दर्ज है। अब आप समझिए कि ये धारा क्यों लगती है। तो किसी भी इंसान पर धारा 506 तब लगाई जाती है जब कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को आपराधिक धमकी देने का अपराध करता है, यानी किसी को धमकी देता है, डराता है। इसके अलावा एक और धारा Mahesh Pandey पर लगी है और वो धारा है आईपीसी की धारा 34। धारा 34 कहता है कि यदि किसी एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह में किसी आपराधिक कृत्य को एक इरादे के साथ अंजाम दिया गया है तो वो व्यक्ति और उसका साथ देने वाले सभी व्यक्ति एक ही प्रकार की सजा के पात्र होंगे। अब इसको आसान भाषा में समझिए तो Mahesh Pandey के ऊपर बलात्कार, आपराधिक धमकी और सामूहिक अपराध का आरोप लगाया गया है। अब यहाँ सवाल ये हो सकता है कि Mahesh Pandey तो पिछले 15-20 दिन से अस्पताल में भर्ती थे, उनको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुए अभी 3 से 4 दिन ही हो रहे हैं और ऐसे में Mahesh Pandey ने 4 से 5 दिन के अंदर किसका बलात्कार कर दिया, Mahesh Pandey ने किसको जान से मारने की धमकी दे दी और वो कौन शख्स है जो युट्यूबर Mahesh Pandey के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। तो चलिए हम आपको आगे के वीडियो में सब समझाते हैं कि Mahesh Pandey के ऊपर आरोप लगाने वाला शख्स कौन है और Mahesh Pandey के खिलाफ इस प्रकार का आरोप क्यों लगाया गया है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली से सटे गुरुग्राम में रहने वाले 21 साल की भोजपुरी अभिनेत्री आरोही सिंह ने 19 तारीख को Mahesh Pandey के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है और बताया है कि 20 जून के आसपास सोशल मीडिया के जरिए उनकी पहचान चकरपुर के रहने वाले Mahesh Pandey नाम के युवक से हुई थी। दोनों के नंबर एक्सचेंज हुए और 27 जून को यह तय किया गया कि आरोपी Mahesh Pandey, जो कि एक यूट्यूबर भी है, वो भोजपुरी एक्ट्रेस Aarohi Singh का इंटरव्यू लेगा। इसके लिए भोजपुरी अभिनेत्री आरोही सिंह को 29 तारीख को गुरुग्राम के एक नामी होटल में बुलाया गया था। यहाँ पर पहले से ही कमरा बुक था। आरोही सिंह ने कहा कि Mahesh Pandey ने मुझे कमरे में इंटरव्यू के लिए बुलाया और जैसे ही अभिनेत्री होटल में गई उसको देखते ही युट्यूबर Mahesh Pandey शराब पीने लगा, अपने कपड़े उतारने लगा। उसके बाद भोजपुरी एक्ट्रेस को धक्का देकर बेड पर लिटा दिया और फिर बोला कि आज बेड पर ही तेरा इंटरव्यू लूंगा। आरोही ये सब देखकर डर जाती हैं। इसके बाद वो किसी भी तरह से वॉशरूम में जाकर दो बार इमरजेंसी बटन दबाती हैं, लेकिन कोई नहीं आता है। उसके बाद फिर वो किसी भी तरह से अपनी जान पहचान वाले को फोन करके बुलाती हैं, जिनका नाम विशाल सिंह है, और विशाल सिंह के आने के बाद वो अपनी इज्जत बचाकर वहां से भाग जाती हैं। अब इस मामले में आरोही सिंह की तरफ से पुलिस में एफआईआर दर्ज कराई गई है। बाकी इस मामले में एसपी क्राइम ने कहा है कि उन्हें 19 जुलाई को 21 साल की पीड़िता की तरफ से यानी आरोही सिंह की तरफ से शिकायत मिली थी, लेकिन आरोही सिंह ने जो एफआईआर दर्ज कराई है उसके अनुसार भोजपुरी एक्ट्रेस ने दुष्कर्म का विरोध भी किया और जब वो शोर मचाने लगी तो आरोपी Mahesh Pandey हैवान बन गया और लड़की को धमकाते हुए बोला कि अगर शोर मचाया तो ये शराब की बोतल घुसेड़ दूंगा दामिनी फिल्म की तरह, इसलिए चुपचाप मेरी बात मान जा वरना मैं तुझे जान से मार दूंगा। बाकी भोजपुरी एक्ट्रेस आरोही सिंह का कहना है कि वो अभी स्टूडेंट है, इसलिए जब उनके साथ रेप का प्रयास किया गया तो वो काफी डर गई, चूंकि बदनामी होती इसलिए उन्होंने तुरंत पुलिस में कोई शिकायत नहीं की। लेकिन बाद में Mahesh Pandey उनको बार-बार धमकी और ब्लैकमेल करने लगे थे। दूसरी महिलाओं के जरिए आरोही सिंह के खिलाफ गलत वीडियो बनाकर उनको बदनाम किया जा रहा था, इसलिए घटना के काफी समय बाद पुलिस में शिकायत दर्ज कराई गई। बाकी आपको बता दें कि यह वही, ये वही अभिनेत्री हैं जिनके ऊपर Mahesh Pandey ने आरोप लगाया था कि इसी एक्ट्रेस का सहारा लेकर भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह के भाई विशाल सिंह ने Mahesh Pandey को गुड़गांव के एक होटल में साजिश के तहत बुलाया था और Mahesh Pandey को होटल में अकेला पाकर विशाल सिंह ने अपने कुछ दोस्तों के साथ Mahesh Pandey को जबरदस्ती शराब पिलाकर, Mahesh Pandey की कपड़े उतारकर, Mahesh Pandey को अर्धनग्न अवस्था में करके उनकी वीडियो बनाई गई थी और धमकी देते हुए कहा गया था कि अगर तूने पवन सिंह के खिलाफ कुछ भी अपनी वीडियो में बोला तो तेरी ये नंगी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी जाएगी। और इस घटना के अगले दिन जब Mahesh Pandey ने अपने साथ बीती सारी वारदात को वीडियो बनाकर बताया तो सोशल मीडिया पर विशाल सिंह ने Mahesh Pandey की नंगी वीडियो को वायरल भी कर दिया। बाकी इस घटना को बीते 15 से 20 दिन होने को हैं, लेकिन अचानक से मीडिया में ऐसी खबर सामने आई है कि Mahesh Pandey के खिलाफ बलात्कार, आपराधिक धमकी जैसे कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं और उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। बाकी इस मामले में अभी आरोपी Mahesh Pandey की तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया है, लेकिन इस मामले से जुड़ी कोई नई जानकारी, कोई भी नया अपडेट सामने आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।